नमस्कार, मैं हूं मुक्ता सिंह और आप देख रहे हैं Shreshth Bharat. आज हम बात करेंगे कि 2024 loksabha election mayawati के लिए क्यों हो सकते हैं आखिरी चुनाव। जिस बीएसपी और mayawati की उत्तर प्रदेश में तूती बोलती थी, उसी बीएसपी और mayawati का साथ उस पार्टी के नेता छोड़ते जा रहे हैं. अब तो सुनने में यह भी आ रहा है कि इस बार तो बीएसपी की टिकट के लिए उत्तर प्रदेश में लाइन भी नहीं लग रही है. अगर ये बात सही है तो वाकई में mayawati और उनकी पार्टी का राजनीतिक भविष्य ठीक नजर नहीं आ रहा है. बीएसपी सुप्रीमो mayawati ने अलग चुनाव लड़ने का ऐलान किया था. साल 2019 के चुनाव में बीएसपी ने सपा के साथ मिलकर चुनाव लड़ा था और उत्तर प्रदेश में 10 सीटों पर कब्जा किया था. यूपी में एक तरफ तो बीजेपी वाला एनडीए गठबंधन है तो दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी और कांग्रेस वाला इंडिया गठबंधन है. चुनावों में एक तरफ बीजेपी की अगुवाई वाला एनडीए है, दूसरी तरफ अब इंडिया गठबंधन के दो प्रमुख सहयोगी समाजवादी पार्टी और कांग्रेस साथ हैं. पिछले कई दिन से बसपा के नेता पार्टी और बहन जी का साथ छोड़कर दूसरी पार्टियों का दामन थाम रहे हैं. उसकी सबसे बड़ी वजह mayawati की निष्क्रियता है. वो केवल चुनावों के समय में बाहर निकलती हैं और कुछ एक रैलियां करती हैं, जबकि दूसरी पार्टी के मुखिया चुनावों में पूरी जान झोंक देते हैं और सैकड़ों जनसभाएं और रोड शोज कर डालते हैं. पहले गाजीपुर से बसपा सांसद अफजाल अंसारी को सपा ने टिकट दिया. अब अम्बेडकर नगर से बसपा सांसद रितेश पांडे बीजेपी में शामिल हो गए हैं. अमरोहा से सांसद दानिश अली को बसपा पहले ही पार्टी से निकाल चुकी है. दानिश अली कई मौकों पर राहुल गांधी के करीब नजर आए हैं और ये दावा किया जा रहा है कि कांग्रेस दानिश अली को अमरोहा से टिकट दे सकती है. बीजेपी में शामिल होने वाले रितेश पांडे के मुताबिक उन्हें पार्टी में कोई तवज्जो नहीं मिल रही है. पार्टी उन्हें किसी बैठक में नहीं बुलाती, पार्टी नेतृत्व कोई संवाद नहीं करता. ऐसे में उन्हें लगता है कि पार्टी को उनकी जरूरत नहीं है, लिहाजा वो इस्तीफा दे रहे हैं. अम्बेडकर नगर के अलावा जौनपुर से बसपा सांसद श्याम सिंह यादव के भी बसपा से अलग होने के कयास लगाए जा रहे हैं. ये दावा किया जा रहा है कि वो कांग्रेस में शामिल हो सकते हैं. वो साल 2022 में राहुल की यात्रा में शामिल हुए थे, लेकिन बाद में उन्होंने बताया कि वो निजी हैसियत से इस यात्रा में शामिल हुए थे. अब अनुमान ये है कि चुनाव आने से पहले ही बसपा के 10 के 10 सांसद किसी दूसरे दल का दामन थाम लेंगे और mayawati को अकेला छोड़ देंगे. अब जैसा कि पहले भी जिक्र किया गया था कि सांसद mayawati और पार्टी की ओर से निष्क्रियता के चलते खफा हैं. इन सांसदों को ये डर भी था कि लोकसभा चुनावों में उनको टिकट मिलेगा भी या नहीं. 2012 के बाद से ही बसपा ज्यादा सीटें नहीं जीत पा रही थी. 2014 के चुनाव में तो mayawati एक भी सीट नहीं जीत पाई थी. फिर साल 2019 के चुनाव में mayawati ने अखिलेश के साथ गठबंधन किया और 10 सीटें जीती. तो इस चुनाव में अखिलेश की पार्टी को नुकसान हुआ और सपा केवल 5 सीटें ही जीत पाई. अब 2024 में सपा ने कांग्रेस के साथ गठबंधन किया है, क्योंकि बसपा के साथ चुनाव लड़कर उसने सबक ले लिया है.
कहा जाता था कि अगर कोई पार्टी बसपा के साथ चुनाव लड़ती है तो बसपा का वोट दूसरी पार्टी को ट्रांसफर हो जाता है, लेकिन सपा को 2019 के चुनाव में बसपा का वोट नहीं मिला और उनका प्रदर्शन खराब रहा। mayawati से दूर जाने की एक वजह यह भी है कि भाजपा ने चुनावों का जाति की जगह धार्मिक ध्रुवीकरण कर दिया है। जातियों को साधने के लिए भाजपा ने हर जाति के प्रतिनिधि को सरकार में जगह दी है। वैसे भी mayawati की पकड़ अब उसके कोर वोटर्स से दूर हो गई है। बीजेपी ने न केवल ओबीसी वोटर्स को अपनी ओर खींचा है, बल्कि अनुसूचित जाति को भी अपना वोटर बनाया है। ऐसे में कुछ पॉकेट्स छोड़ दिए जाएं तो mayawati का कट्टर वोटर अब नहीं रहा है। फिर mayawati का लोगों के बीच में ना होना भी उनके खिलाफ जा रहा है। हाल में ही mayawati ने अपने भतीजे को अपना उत्तराधिकारी नियुक्त किया है, जबकि बीजेपी और पीएम मोदी परिवारवाद को लेकर कांग्रेस और सपा पर निशाना साधते रहते हैं। ऐसे में अपने भतीजे को अपना उत्तराधिकारी बनाना भी लोगों के गले नहीं उतरेगा। mayawati चुनावी रैलियों में भी कोई नई बात नहीं बोलती हैं और वो केवल अगड़ी जाति और दूसरे दलों को निशाना बनाती रहती हैं। अपने कोर वोटर्स को लेकर उनका कोई रोड मैप नहीं है, जिसकी वजह से उनका वोटर उनसे जुड़ पाने में असमर्थ हो गया है। ऐसे में क्या होगा आने वाले चुनाव में mayawati और उनकी पार्टी का भविष्य, अब इंतजार बस इस बात का है। तो फिलहाल की इस खबर में बस इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Shreshth Bharat.